Hello and welcome आप देख रहे हैं बिस्तक, चीन और अमेरिका, दोनों ही देश एक दूसरे के साथ ट्रेड वार में लगे हुए हैं, दोनों ही देश एक दूसरे को नुकसान पहुचाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहे हैं, इस दौरान चीन इस कड़ी में थोड़ा आगे बढ़ ग लेंगे और दुनिया भर के प्रोड़क्त के मुकाबले कीमत चीन के प्रोड़क्स की कम होगी, अब अमेरिका चीन की इस हरकत पे क्या जवाब देगा चीन को, इसको देखने के लिए बने रहे हैं हमारे साथ, मैं हूँ धोईक कौशिक, देखते हैं रिपोर्ट एक तरफ चीन ने अपने युवान की कीमत गिरा दी, दूसरी और अंतर रास्टे मार्किट में चीनी प्रोड़क्स की कीमत कम हो गई है चीन के इस फैसले का सबसु ज़्यादा नुकसान अमेरिका और उसके सहयोगी देशों को जहिलना पड़ रहा है जो अंतर रास्टे मार्किट में भारी तादात में अपने प्रोड़क्स को निर्याद करते हैं ऐसे में अमेरिका ने चीन को सबक सिखाने के लिए चीनी करंसी युवान को ब्लेक लिस्ट में डाल दिया है अमेरिकी ट्रेजरी डिपार्टमेंट ने चीन को करंसी मेनिपलेटर के तौर पर लिस्टिट कर दिया है दरसल चीन ने अपनी करंसी युवान का बहुत ही चलाकी से अवमुलन यानी डिवेलुशन कर दिया इसके चलते अमेरिका और चीन जैसे दो सबसे बड़े आर्थविवस्थाओं के बीच वैपारिक मोर्चे पर चल रहे टकराव के गहराने की अशंका है अमेरिका ने चीन की और से अपनी मुद्रा युवान को डॉलर के मुकाबले साथ के इस तर से नीचे रखने के अनुमती देने के बाद ये कदम उठाया अमेरिकी वित्य विभाग ने सौमवार रात घोशना की है वित्य मंत्री स्टीवन नीचन ने राश्टपती डॉनल्ड ट्रम्प के निरुदेश पर चीन को मुद्रा के साथ छेड़ चाड़ करने वाला देश निर्धारित किया आपको बता दे कि अमेरिका की तरफ से साल 1994 के बाद चीनी करन्सी को ब्लैक लिस्ट नहीं किया गया था वित्य सौमवार को चीन ने अपनी करन्सी का डिवैलिउशन करके उसे 11 साल के सबसे निचले स्टर पर पहुँचा दिया है शुरुवाती कारोबार में योआन अमेरिकी डॉलर के मुकाबले गिर कर साथ योआन पृती डॉलर से नीचे आ गया योआन में 1.4 फीसुदी की गिरावट अमेरिका के राश्पती डॉनल्ल ट्रम्प द्वारा चीन के 300 अरब डॉलर के समानों पर अतिरिक्त 10 फीसुदी शुल्क लगाने की घोशना के कुछ ही दिन बाद आई है अमेरिकी राश्पती डॉनल्ल ट्रम्प ने अपने एक ट्वीट में कहा था चीन अनुचित वपार गती वीडियो और मुद्रा की विनी में दर में छेड़ चाड़ करके अरबो डॉलर अमेरिका से लेता रहा है उसका इरादा आगे भी इसे जारी रखने का है ये एक तरफा है इसे कैई साल पहले ही बंद हो जाना चाहिए था ट्रम्प ने 2016 में राश्टपती चुनावी अभ्यान के दौरान चीन को मुद्रा के साथ छेड़ चाड़ करने वाला देश मान रखा था लेकिन वित्यमंत्राले ने ये कदम उठाने से इंकार करते हुए चीन को निकरानी सूची में डाल रखा था खैर अमेरिका ने तो चीन के युवान को ब्लैक लिस्ट कर दिया मतलब ये हुआ कि अब अमेरिकन कंपनिया चीन के साथ कोई भी कारोबार उसकी करनसी में नहीं करेंगे लेकिन इससे चीन की अर्थवस्था पर कोई असर पड़ेगा ये कहना थोड़ा मुश्किल है आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं रिपोर्ट देखने के लिए धन्यवाद